लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए tv1indialive को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और उद्यमी संतोष शेट्टी ने बढ़ते कोरोना को रोकने उद्धव सरकार द्वारा लगाई जा रही लॉकडाउन पाबंदी पर सवाल उठाए हैं। संतोष शेट्टी ने अपनी ही आघाड़ी सरकार पर तंज कसते हुए कहा कि तमाम पाबंदियों के बावजूद कोरोना संक्रमण थमने का नाम नहीं ले रहा है, फिर भी मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री और सरकार के मंत्री भाषणबाजी में लगे हैं। कांग्रेस नेता ने संभावित लॉकडाउन पर भी सवाल उठाते हुए कहा कि इससे कारोबार और रोजी रोटी और भी चौपट हो रही है, आर्थिक संकट पैदा हो रहा है, इसलिए सरकार को भाषणबाजी की बजाय पुख्ता इंतजाम करने चाहिए ताकि लोगों को राहत मिल सके। देखिए रिपोर्ट।
उद्धव जी से विनंती है, टीवी में कमाओ, काम में जास्ती आओ। टीवी में भाषण करने से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है। आज का परिस्थिति क्या है? वेंटिलेटर नहीं है, आईसीयू को प्रॉब्लम है, लोगों को जान बचाना जरूरी है, जान रहेगा तो सब कुछ है। लॉकडाउन करने से सॉल्व नहीं होगा, लोगों को वही हिसाब से इंजेक्शन मिलना चाहिए, आईसीयू का फैसिलिटी होना चाहिए, उसके लिए कुछ मुख्यमंत्री करे।
कांग्रेस के वरिष्ठ नेता संतोष शेट्टी ने नवी मुंबई में बढ़ते कोरोना और कम पड़ रहे मेडिकल इंतजामों पर अपनी ही सरकार की कान खिंचाई करते हुए तत्काल उपाय करने को कहा है। संतोष शेट्टी ने कहा कि नवी मुंबई के हर हॉस्पिटल में आजकल मरीज भरे पड़े हैं। अपोलो, फोर्टिस, डीवाई पाटिल और रिलायंस जैसे प्राइवेट अस्पतालों में सीरियस कोरोना मरीज इतने बढ़ गए हैं कि बेड और वेंटिलेटर के लिए हर हॉस्पिटल में 25 से 30 मरीज वेटिंग में हैं। इसलिए सिर्फ लॉकडाउन से काम नहीं चलेगा, इसके लिए सरकार को तत्काल कुछ उपाय करना चाहिए।
आज का परिस्थिति इतना गंभीर है, वेंटिलेटर है तो आईसीयू बेड नहीं है, ये सब बहुत सारा दिक्कत है। आज रेमडेसिविर नहीं है किधर भी, लोग ब्लैक में बेचते हैं तो चार हज़ार पाँच हज़ार। दूसरा वो टोसी ऐसा कुछ इंजेक्शन है, कोई फोर्टी फोर्टी सेवन थाउजेंड का है, जिसका लेंस इफेक्ट जास्ती होगा उसको जरूरी है, वो भी नहीं मिलता है। हर हॉस्पिटल में बहुते का डीवाई पाटिल है, तेरना है, एमजीएम है, अपोलो, रिलायंस है, फोर्टिस है और कुछ कुछ छोटे छोटे हॉस्पिटल है। हर हॉस्पिटल में कम से कम बीस बीस पच्चीस पच्चीस तीस तीस वेटिंग है, वेंटिलेटर के लिए वेटिंग है, वेंटिलेटर नहीं है। राज्य सरकार को ये बोलना है कि ये सब टैक्स फिक्स बाजू में रखो, कुछ तो करना चाहिए, बाकी ये सब बाजू में रखो। ये लॉकडाउन फॉकडाउन फॉकडाउन ये सब क्या है?
कांग्रेस के प्रदेश सचिव ने अपनी ही महाआघाड़ी सरकार पर यह भी तंज कसते हुए कहा कि तमाम पाबंदियों के बावजूद कोरोना संक्रमण थमने का नाम नहीं ले रहा है, फिर भी सीएम, पीएम और सरकार के मंत्री भाषणबाजी में लगे हैं और लॉकडाउन के जरिए कोरोना रोकने का दावा कर रहे हैं। कांग्रेस नेता ने कहा कि सिर्फ लॉकडाउन से कुछ नहीं होगा, बड़ी बड़ी मीटिंग की बजाय उद्धव सरकार को खुद के दम पर कुछ पुख्ता इंतजाम करने चाहिए। जहां दवा और वेंटिलेटर नहीं है वहां दवाई और वेंटिलेटर जुटाने चाहिए। उन्होंने कहा कि लोग मर रहे हैं, पहले उन्हें बचाओ, बाकी मीटिंग और भाषण बाद में करो।
सबसे हमारा विनती है कि बाजू का बाकी का सब मीटिंग बंद करो, बंद करके आज जिधर जिधर वेंटिलेटर नहीं है, आईसीयू का कम दर्द है, उधर के लिए काम करो, बाकी सब काम बाजू में रखो। आज परेशान ऐसा है, लोग मर रहे हैं इधर। इसके लिए सरकार कुछ ना कुछ योजना करना चाहिए वेंटिलेटर के लिए। खाली भाषण करने से होगा नहीं है, मुख्यमंत्री लॉकडाउन करने से सवाल नहीं होगा। लोगों को वही हिसाब से इंजेक्शन मिलना चाहिए, आईसीयू का फैसिलिटी होना चाहिए, उसके लिए कुछ मुख्यमंत्री करे। जान बचाना जरूरी, जान रहेगा तो सब कुछ है, लेकिन वो कोई भी सरकार, केंद्र सरकार का विषय लेना हमारे लिए शर्मजनक बात है, क्योंकि उनको कोई पड़ी नहीं, उनको खाली इलेक्शन पड़ा है, झगड़ा लगाना पड़ा है, जाति धर्म का पड़ा है।
संतोष शेट्टी ने नवी मुंबईकरों की पीड़ा बयान करते हुए कहा कि हर दिन 900 से 1000 लोग कोरोना संक्रमित हो रहे हैं। इसे रोकने मनपा आयुक्त अभिजीत बांगर के प्रयास ठीक हैं, लेकिन नाकाफी होने से जान जा रही है। उन्होंने कहा कि जान है तो जहान है, इसलिए सरकार को नवी मुंबई के लिए तत्काल 200 वेंटिलेटर देना चाहिए। कांग्रेस नेता संतोष शेट्टी ने सीएम उद्धव से दो टूक लहजे में कहा कि टीवी कैमरे पर कम आओ, पहले वेंटिलेटर पर ध्यान दो, क्योंकि सिर्फ भाषण से काम नहीं चलेगा, इंतजाम से जान बचेगी।
कॉर्पोरेशन आयुक्त आज एमजीएम में कोई सौ बेड लिया है उन्होंने, बेड बढ़ाना बात नहीं, वेंटिलेटर की मस्ट है, क्योंकि जिसका श्वास का प्रॉब्लम है, जिसका लंग्स का प्रॉब्लम है, उसको वेंटिलेटर की जरूरत है। सरकार कम से कम न्यू बॉम्बे में सौ दो सौ वेंटिलेटर तो भेजे तो कुछ कर सकता है। उद्धव जी से विनंती है, टीवी में कमाओ, काम में जास्ती आओ। टीवी में कमा के जो वेंटिलेटर नहीं है उसके लिए हर कमिश्नर को बोलो वेंटिलेटर, सरकार वेंटिलेटर भेजे उसको। इसके लिए कुछ कदम, अच्छा कदम सरकार उठावे।
जाहिर है 15 अप्रैल से फिर लॉकडाउन लगने वाला है। माना जा रहा है कि इससे नौकरी और कारोबार के लिए और ज्यादा चिंताजनक स्थिति पैदा होगी, इसलिए सरकार को इस पर सोच समझकर निर्णय लेने की जरूरत है। Bureau report, TV one India.